हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आई हूँ। वीडियो का टॉपिक है portfolio और बहुत सारी व्यूअर्स ने कमेंट करके बोला था कि portfolio पर प्लीज़ एक वीडियो बना दीजिए, तो इसीलिए ये वीडियो मैं लेके आई हूँ। How to make portfolio, portfolio बनता कैसा है, तो वो कैसे बनता है, इसके लिए हम सबसे पहले ये समझेंगे कि portfolio क्या होता है। सिंपल लैंग्वेज में मैं अगर आपको बताऊं तो portfolio का मतलब होता है कि जो भी आपने पूरे साल किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी सब्जेक्ट में कोई काम किया हो, तो जो जो काम आपने किया है जब उसका कलेक्शन करके किसी एक फ़ाइल में आप रखते हैं तो उसे हम portfolio कहते हैं। मीन्स अगर आपने मान लीजिए किसी आर्ट एंड क्राफ्ट का काम किया है तो पूरे साल में आपने क्या-क्या आर्ट एंड क्राफ्ट में एक्टिविटीज़ की हैं, उनकी पिक्चर्स या फिर जो भी आपने आर्ट वर्क किया है वो एक फ़ाइल में, एक फ़ोल्डर में कलेक्ट करेंगे और उसे हम क्या कहेंगे, portfolio. ओके, ऐसा हर सब्जेक्ट का portfolio बनता है, लाइक मैथ्स, साइंस, sst, जिस भी सब्जेक्ट में आप बना रहे हैं सो उस सब्जेक्ट में आपने पूरे साल में जो जो काम किया है, जो जो एक्टिविटीज़ की हैं, सबकी पिक्चर्स, सबके बारे में थोड़ी सी डिटेल ये आप लिखते हैं और उसकी पिक्चर्स वहाँ पेस्ट करते हैं। ओके, तो चलिए हम देखते हैं। मैंने आपके लिए यहाँ पे एक portfolio तैयार भी किया है और वो portfolio एक रियल portfolio है जो कि मैंने खुद से बनाया है, तो मैं रियल portfolio आपके सामने प्रेजेंट करने जा रही हूँ। ओके, सबसे पहले कोई भी portfolio आप बनाएं तो उसमें अपनी डिटेल ज़रूर लिखें। डिटेल में अपना name, class section, roll number, subject, school name, school code, submitted to. अब देखिए बहुत सारे अलग-अलग तरीके के लोग हैं जो portfolio बनाते हैं। अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हैं और आप portfolio बना रहे हैं तो उसमें आप अपने कॉलेज का नाम, कॉलेज का ईयर, ठीक है, और कॉलेज के सारी डिटेल्स लिखेंगे। बट अगर आप स्कूल स्टूडेंट्स हैं तो स्कूल की सारी डिटेल्स लिखेंगे, और अगर आप कोई टीचर हैं तो आप क्या करेंगे, उस अकॉर्डिंग सारी डिटेल्स लिखेंगे कि बहुत सारे टीचर्स भी बच्चों के portfolio बनाते हैं, लाइक किस बच्चे ने, अ, क्या-क्या काम किया है, किस किस सब्जेक्ट में किया है, तो वो भी portfolio बनाता है। Portfolio बहुत अलग-अलग तरीके के बनाए जा सकते हैं। आपको रिकॉर्ड रखना होता है कि पूरे साल में किस सब्जेक्ट में आपने क्या काम किया है। ओके, सो ये एक तरीके का रिकॉर्ड होता है, किसी भी टॉपिक पर आप इस रिकॉर्ड को बना सकते हैं। ओके, देन इसका आपका फ्रंट पेज तो आपको पता है, आप जो क्रिएट करेंगे उस पर portfolio लिखेंगे। देन सेकंड पेज आपने बनाया जिस पे आप अपनी इंफॉर्मेशन लिखेंगे, उसमें आप अपनी पिक्चर भी पेस्ट कर सकते हैं। देन थर्ड पेज होगा जिसमें आप portfolio के बारे में थोड़ा सा लिखेंगे। आप स्कूल स्टूडेंट है, कॉलेज स्टूडेंट है, तो आपको ये लिखना है, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है कि portfolio क्या होता है।
सो, यहाँ पे जैसे मैंने आपको डेफिनेशन इसकी लिख के बताई है कि portfolio का मतलब होता है portfolios are collections of student work representing a selection of performance. किसी भी तरीके का स्टूडेंट हो, कॉलेज स्टूडेंट हो, स्कूल स्टूडेंट हो, तो अपना जो भी आपने काम किया है, जो भी आपके परफॉर्मेंसेस रही हैं, ठीक है, उसका कलेक्शन, कलेक्शन करते हैं आप अपने सारे काम का, ठीक है, और उसी को प्रेजेंट करते हैं। So portfolios are collections of student work representing a selection of performance. Okay, then second है a portfolio may be a folder containing a student's best pieces and the student's evaluation of the strengths and weaknesses of the pieces. So portfolio mainly क्यों बनाया जाता है? ये इसलिए बनाया जाता है कि आपने शुरुआत में, बाद में जो काम किया है उसके बीच में डिफ्रेंशिएट आप खुद कर पाएँ कि आपने जो पहले किया था शा-, अ, साल के शुरुआत में जब आपने स्टार्ट किया था वो ईयर, तब आपका काम कैसा था और एंड में जब आप उस ईयर को कंप्लीट कर रहे हैं तो आपका काम कैसा है। कंपैरिजन कर सकें आप खुद के काम में कि आपने कितना सीखा और अभी क्या मिस्टेक्स हैं जो आप सुधार सकते हैं। ओके, देन हमारा portfolio जो है इसका आप जो लाइक ये मैंने पेज स्टार्ट किया है जहाँ से आपके portfolio की पिक्चर्स स्टार्ट है। ओके, portfolio यहाँ से आर्ट एंड क्राफ्ट का बनाया मैंने। आप किसी भी सब्जेक्ट का बना सकते हैं। मैंने आर्ट एंड क्राफ्ट का इसलिए बनाया है क्योंकि मोस्टली आर्ट एंड क्राफ्ट में तो आपको कंपलसरी ही होता है कि बनाना है, बाकी अदर सब्जेक्ट्स में सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। सबसे पहले जैसे इंडेक्स, तो आपने जो जो क-, उस, अ, जो भी आपने बनाया portfolio में, जो जो चीज़ें डाली हैं उनका इंडेक्स ज़रूर बनाएँ। ओके, और इंडेक्स आपका आपके वर्क के अकॉर्डिंग होगा। किसी का इंडेक्स थोड़ा बड़ा भी हो सकता है और किसी का इंडेक्स छोटा भी हो सकता है। सो टॉपिक ऑफ कंटेंट आपके, अ, जो portfolio उसके अकॉर्डिंग होगा। ओके, लाइक मैंने जो portfolio बनाया है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो यहाँ मैंने पेंटिंग्स डाली हुई हैं कि water pastel colour painting, pastel colour painting, pen and sketch. Okay, so यहाँ पे रंगोली, कोलाज, स्केच, प्रिंटिंग डाली है, पपेट डाला है, पेपर फोल्डिंग, ये सारी चीज़ें मैंने डाली हैं। ओके, देन मेरा इंडेक्स टू पेजेस का है क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें डाली हुई हैं। लाइक ये पेज शायद आपको क्लियर ना दिखाई दे रहा हो, बट अभी हम जो जो चीज़ें हमने डाली हैं वो देखेंगे तो समझ आ जाएगा। Like bow, peacock, peacock, necklace, mask, ये सभी चीज़ें हैं।
ओके, सो इसके बाद अब यहाँ से जो जो मैंने क-, अ, काम किया है, ठीक है, वो सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं। लाइक फर्स्ट पेज है, ये क्या है, पेस्टल कलर पेंटिंग है, तो ग्रीटिंग कार्ड बनाया है जिसका फ्रंट पेज है ये। ओके, देन, अ, मैंने वहाँ पे greeting card as it is लगा दिया। जो चीज़ें लग सकती हैं portfolio में वो आप एज इट इज़ लगा देंगे, और जो चीज़ें नहीं लगा सकते आप, ठीक है, उनकी पिक्चर्स क्लिक करेंगे, उसके प्रिंट आउट निकाल के और वो लगा सकते हैं। ओके, जैसे पेन एंड इंक पेंटिंग मैंने बनाई है ये, और ये मैंने एज इट इज़ यहाँ पे लगा दी है, ठीक है। और ये सभी जो मैंने आपको यहाँ पे पेंटिंग शो कर रही हूँ और आगे शो करूँगी वो सभी ए थ्री साइज़ की हैं। तो आप तो अपने अकॉर्डिंग लगाएंगे, जैसे जो भी आपको स्कूल में करवाया गया वो काम जिस भी अकॉर्डिंग करवाया गया। अगर आपने ए फोर साइज़ की बनाई है सो आप ए फोर के लिए क्या करेंगे, आप पिक्चर क्लिक कर सकते हैं अगर कोई बड़े फोल्डर आपने जो है बनाए हैं या फिर जो भी है आपके काम के अकॉर्डिंग। ओके, देन ये सूजी पेंटिंग है, फिर ये है shading. Okay, now this is rangoli, this is sketch. Okay, ये सारी चीज़ें मैंने आपके लिए यहाँ पर लगाई हैं। ये मेरी रियल फाइल है जो मैंने बनाया था portfolio. ओके, ये ब्लॉक प्रिंटिंग है, आप ब्लॉक ले लीजिए और ब्लॉक से फिर प्रिंट करते हैं। जो कपड़ों पे प्रिंटिंग होती है ना, ठीक है, ब्लॉक प्रिंटिंग ये वो है, मैंने पेपर पे की हुई है और वैसे क्लॉथ पर होती है। देन ये है सुतली प्रिंटिंग। ओके, सुतली एक तरीके का आप देख सकते हैं धागा होता है। ओके, ये यहाँ पे मैंने सुतली पेस्ट भी किया हुआ है, ये सुतली है, ठीक है, और यहाँ पे इसकी प्रिंट कर किया गया है। देन सुतली प्रिंटिंग के बाद हम नेक्स्ट आ जाते हैं मैचस्टिक प्रिंटिंग। आप देखेंगे कि मैचस्टिक है, इसी से लीफ बनाए हैं और उन पे प्रिंट किया, और मैंने मैचस्टिक भी यहाँ पे पेस्ट की है थोड़ा क्रिएटिविटी के लिए। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपने बनाए होंगे उसको अपने अकॉर्डिंग portfolio जब भी बनाएं तो उसमें जितना भी हो सके अपना क्रिएटिविटी दिखाना ना भूलें, तो अपनी क्रिएटिविटी ज़रूर शो करनी है। इसके बाद है, अ, पपेट बनाया मैंने यहाँ पे, फिंगर पपेट। सो ये फैमिली पपेट बनाया है। ओके, नाउ इसके बाद स्टिक पपेट मैंने यहाँ पे क्रिएट किए हैं। स्टिक पपेट लाइक एनिमल्स के हैं और एक जोकर है।
देन इसके बाद है ये बटरफ्लाई। और पेपर फोल्डिंग आपने देखा होगा, सुना होगा, किया भी होगा स्कूल टाइम में। सो पेपर फोल्डिंग से आप कैसे कैसे वर्क कर सकते हैं। पेपर फोल्ड करके आपको यहाँ बटरफ्लाई मैंने बना के शो की है। नाउ पेपर फोल्डिंग से ड्रेस बनाई है मैंने। अब जो जो काम मैंने किया है वो सब मैंने इसमें पेस्ट किया है। तो जो चीज़ एज इट इज़ में लगा सकती थी मैंने एज इट इज़ लगाई है, और जो मैं फ़ोटो क्लिक कर सकती थी मैंने उसकी फ़ोटो क्लिक की है। अब फ़ोटो मैंने जो क्लिक की है वो अभी नहीं, आपको एक दो पिक्चर्स के बाद दिखाई देंगे। देन पेपर फोल्डिंग से फ्लावर है, ये बो है और पिकॉक है। आफ्टर दिस ये फ़ोटो फ्रेम है। ओके, नेकलेस विद इयरिंग्स बनाया मैंने। अब आप सोचेंगे इयरिंग्स कहाँ हैं, तो इयरिंग्स ये रहे और ये नेकलेस है। ओके, इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे ये एक्ट्रे से बनाया हुआ फ्लावर है, ये एक्ट्रे का पीस है और ये मैट बनाई है। आप लोगों ने साइंस में पढ़ा होगा कि ये मैट कैसे बनती है, ठीक है। After this paper car, paper से कार कैसे बनाई जा सकती है। देन आई मास्क बनाया मैंने, जो आप खुद से बना के यूज़ भी कर सकते हैं घर की किसी बर्थडे पार्टी में, अपने दोस्तों के साथ, ओके, न्यू ईयर पार्टी में, क्रिसमस पार्टी में जैसे भी गई हैं। उसके अलावा रैट एंड काउ, ओके, ये भी पेपर से ही बनाए हैं। पेपर से, ट्रे से, जो आप देखते हैं ना, अ, क्या कहते हैं, थर थर्माकोल और ऐसे पेपर्स, इन सारी चीज़ों से यूज़ कर सकते हैं, पेपर से यूज़ कर सकते हैं और उनसे ये बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद रैबिट बैग है, ये ये बैग है, यहाँ से इसमें चीज़ें रख सकते हैं, ठीक है। इस तरफ प्लेट लगाई है और बैक साइड भी इसके प्लेट है, इसमें आप कुछ भी सामान रख सकते हैं। देन इसके बाद है टिश्यू पेपर फ्लावर। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बहुत सारे फ्लावर्स बनाए हैं, उनकी फ़ोटो क्लिक कर ली है और फ़ोटो पेस्ट किया और एक टिश्यू का यहाँ पे मैंने फ्लावर भी पेस्ट किया है, ओके। सो आप ऐसा कर सकते हैं कि फ़ोटो क्लिक कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्क स्कूल में करवाए जाते हैं जिनकी हम फ़ोटो क्लिक करके उसे पेस्ट कर सकते हैं। तो portfolio में हम पिक्चर्स भी पेस्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे मैंने फ़ोटोज़ लगाई हैं, एक्ट्रे से मैंने ये सारी चीज़ें बनाई हैं, ठीक है। बट यहाँ पे एक्ट्रे से बनाई चीज़ें नहीं पेस्ट कर सकती थी, सो मैंने इसीलिए इनके छोटे से मिनिएचर बना के लगा दिए हैं और इनकी रियल फ़ोटो लगा दिए कि जो मैंने बनाए थे, ओके।
देन इसके बाद ये पेंटिंग है। इसके बाद ये है गिफ्ट बॉक्स और Santa Claus, rocket, pen stand, ये भी पेन स्टैंड्स हैं। इन सब की फ़ोटो क्लिक करके मैंने पेस्ट की है। इसके बाद ये है बैग, ठीक है, गिफ्ट बैग जिसमें आप चीज़ों को रख के किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। देन इसके बाद गिफ्ट बैग के बाद हमारा नेक्स्ट पेज है, इसमें पेंगुइन, एंग्री बर्ड और मग, ये सारी चीज़ें मैंने बनाई हैं, ठीक है। किससे बनाई है मैंने? क्ले से बनाई है, ठीक है। और क्ले मटेरियल जितने भी हैं इनकी फ़ोटो क्लिक की है, क्योंकि इसे आप नहीं लगा सकते अपने portfolio में, सो इनकी पिक्चर क्लिक करके लगा सकते हैं। देन इसके बाद मैंने यहाँ पे पपेट बनाए हैं, ये सॉक्स पपेट है। सो एक है रैबिट और दूसरा है जिराफ, ये दोनों सॉक्स पपेट हैं। यहाँ पे आपकी जो portfolio कंप्लीट होता है, बट मैंने एक एक पिक्चर क्यों दिखाई आपको ध्यान से, क्योंकि आप अगर आर्ट की फ़ाइल बना रहे हैं तो आप कैसे बना सकते हैं, अगर आप किसी और सब्जेक्ट की बना रहे हैं तो उसको आप कैसे बना सकते हैं। उसके अलावा मेंशन करना बिल्कुल ना भूलें, जिस भी पेज पे आप जो जो टॉपिक्स आपको दिए गए वो ज़रूर लगाएं। हो सके तो उनकी डेफिनेशन भी लिखें, और डेफिनेशन नहीं लिख सकते कोई बात नहीं, आपने जो स्टेप फॉलो किए हैं एक या दो स्टेप भी ज़रूर लिखें। ओके, सो यहाँ आपकी portfolio कंप्लीट होती है। आप लोगों को मैंने ये portfolio कैसे बनाया जाए, एक portfolio शो भी किया, उसके अलावा डेफिनेशन भी बताई। आई होप सो आप सभी को समझ आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं, और तो और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर आप इसे शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम इस वीडियो को पहुंचा पाएंगे और उनके लिए भी ये बेनिफिशियल होगा। ओके।